Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. क्या हाल है आप लोगों के? फुल ऑन सुपर डुपर मौज मस्ती चल रही है कि नहीं? सबसे पहले मुझे ये बता दो। और आज हम इसी एनर्जी, इसी मौज मस्ती के साथ पढ़ने वाले हैं अपना नया चैप्टर जिसका नाम है भाई, ये चैप्टर फोर बन चुका है भाई नई एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग नाम है इसका acid bases and salts. इस चैप्टर को आज ऐसे पढ़ेंगे कि बहुत ही कम समय में हम चैप्टर पे एक जबरदस्त कॉन्फिडेंस कंट्रोल कर रहे होंगे। समझ रहे हो? समझ रहे हो? ऐसा नहीं कि चैप्टर डीप में ज्यादा घुसेंगे, नहीं नहीं नहीं, वो पढ़ेंगे जो अपने लिए इंपॉर्टेंट है और जो हमारे साइंस के कॉन्सेप्ट्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। साइंस पढ़ने में वैसे ही मजा आता है। इस पूरे चैनल पे होती है फुल ऑन मौज मस्ती के साथ पढ़ाई। आप देख रहे हो Lakshya Batch, जहां पे सारे, अरे भैया बहुत बातें कर रहे हो आप तो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चैप्टर शुरू कर देते हैं, बातें बीच में कर लेंगे, बातें तो होती रहेंगी भाई। देखो पढ़ाई के बीच में बातें होती रहनी चाहिए। सो, भाई चैप्टर का नाम है acid bases and salt. अब अगर आपका ये पहला इंट्रोडक्शन है भाई एसिड से, Bases and salt से, तो I am pretty sure ये तीनों ही नाम आपने अपनी जिंदगी में सुने होंगे, बट इस चैप्टर के अकॉर्डिंग नहीं। आपने एसिड नाम सुना होगा, आपने बेस नाम भी सुना होगा और आपने सॉल्ट तो सुना ही होगा। बट मैं आपको बता दूं जितना आपने अभी तक जाना है उससे थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है। अगर आप सोच रहे हो ये सॉल्ट नमक है, नहीं है जी। तो इस चैप्टर में है क्या क्या? इस चैप्टर में अपन समझेंगे कि एसिड और बेसिस होते क्या क्या हैं, उसके बाद इंडिकेटर्स क्या होते हैं, क्या क्या बला है ये इंडिकेटर्स। उसके बाद यहाँ पे मैं बाइक के इंडिकेटर या स्कूटी के इंडिकेटर की बात नहीं कर रहा हूं। Then आएंगे न्यूट्रल सब्सटेंस कौन से होते हैं, एंड लास्ट में हम न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस की बात करके इस चैप्टर को खत्म कर लेंगे। क्लियर? चलो तो भाई टॉपिक नंबर पहला है अपना एसिड एंड बेसिस। क्या होते हैं ये एसिड और बेसिस? देखो भाई अभी हम बहुत डीप में नहीं जा रहे, अभी हमें जनरली समझना है कि एक एसिड क्या होता है और एक बेस क्या होता है। सिम-, देखो सिंपल सी बात समझो, दो अलग अलग तरह के सब्सटेंस होते हैं एसिड और बेस। अब एसिड क्या होता है? एसिड वो होते हैं जो सोर इन टेस्ट होते हैं। अभी इस चैप्टर में हमें क्या समझना है, वो सब्सटेंस जो खट्टे खट्टे टेस्ट करते हैं वो एसिड की, आपके एसिड की कैटेगरी में आते हैं। अगर आप एग्जांपल के लिए बात करो तो कर्ड, दही, lemon juice, orange juice, vinegar, ये सारी चीजें अगर आपको टेस्ट इनका आ रहा है तो ये खट्टी खट्टी चीजें हैं। तो जितनी भी ऐसी खट्टी टेस्ट करने वाली चीजें होती हैं वो Acids में आती हैं। अब इनकी और जो बेसिक साइंटिफिक वाली प्रॉपर्टीज हैं कि इन्हें एसिड क्यों कहते हैं, वो हम सीनियर क्लासेस में देखेंगे। बट अभी के लिए हमें क्या समझना है कि वो सब्सटेंस जो सोर टेस्ट करते हैं, खट्टा टेस्ट करते हैं, वो होते हैं अपने Acids. और वहीं पे बेसिस जो होते हैं वो होते हैं जो बिटर टेस्ट करते हैं, यानी कि कड़वा टेस्ट करते हैं और सोपी होते हैं टच करने में, मतलब सोप जैसा फील कराते हैं। एग्जाम्पल के लिए बात करें तो बेकिंग सोडा या फिर एंटासिड जिसे इनो कहते हैं, कॉस्टिक लाइम है ना, चूना, ये सारी चीजें वो होती हैं जो बेसिक होती हैं। तो आपको एसिड और बेसिक दो चीजें होती हैं। अब आपको इसके बारे में और क्या जानना है, ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन होते हैं। एसिड और बेसिस आपस में लड़ते हैं क्योंकि ये ऑपोजिट प्रॉपर्टी है, है ना। अगर आपने कहीं पे एसिड पड़ा है वहां पे बेस डाल दिया तो दोनों लड़ मरेंगे आपस में, जिसको आगे जाके हम न्यूट्रलाइजेशन बोलेंगे। बट I hope आपको एसिड और बेसिस का कॉन्सेप्ट अब थोड़ा थोड़ा क्लियर हुआ होगा। चलो now will talk about what are indicators. बहुत छोटा सा प्यारा सा चैप्टर है ये।
Acid bases की बात हो गई। अब इंडिकेटर्स, अब नाम से ही पता चल रहा है इंडिकेटर क्या करेगा, इंडिकेट करेगा। अब क्या इंडिकेट करेगा, तो देखो chemicals that are used to check acidic और basic nature of substance are called indicator. तो सिंपली ये बस ये इंडिकेट करेगा कि क्या कोई सब्सटेंस जो आप चेक कर रहे हो वो एसिडिक है या बेसिक है। क्या बोला मैंने, बहुत सिंपल सी बात बोली। एक इंडिकेटर क्या है, एक इंडिकेटर एक केमिकल सब्सटेंस है, एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो चेक करेगा कि जो सब्सटेंस आपको चेक कर रहे हो, जिस चीज को आप, वो एसिडिक है या बेसिक है। अब आप हर चीज को टेस्ट तो नहीं करोगे ना, सोचो कोई एसिड रखा है खतरनाक से, उसको टेस्ट करके बताओगे कि अरे ये तो खट्टा है तो ये एसिड है, फिर तो आप तो ऊपर चले गए। नहीं, तो और भी कुछ तरीके हैं जिसमें एक तरीका है इंडिकेटर, क्या हम इंडिकेटर्स यूज करते हैं। The indicators indicator change their color when added to a solution containing an acidic or basic substance. अब जनरली जो एसिडिक सॉल्यूशंस होते हैं, इंडिकेटर्स होते हैं, इनका क्या सीन होता है, ये कैसे कंफर्म करते हैं, ये अपना कलर बदल देते हैं। एग्जाम्पल के लिए बात करो, आपने कोई, कोई कलर, मतलब आपने ट्रांसपेरेंट लिक्विड डाला जो कि एक इंडिकेटर है, और अगर उसका कलर चेंज हो गया तो मतलब वो एसिडिक है, कलर चेंज नहीं हुआ तो मतलब एसिडिक नहीं है। क्लियर? इस तरीके से हम डिफरेंशिएट करते हैं। नाउ अब अलग-अलग टाइप के इंडिकेटर्स होते हैं, जिसमें मेन हमें पढ़ने हैं भाई नेचुरल इंडिकेटर्स, यानी कि जो हमें नेचर ने दिए हैं, जिसमें हमें तो एक्चुअली कुछ करना ही नहीं है, वो नेचर ने हमें दिए हैं। अब देखते हैं कौन-कौन से हैं। तो वो है turmeric, litmus, China rose petal, गुड़हल कहते हैं जैसे इंग्लिश में, और are some of the naturally occurring indicator. तो हल्दी जो हमारे घर में बहुत नॉर्मली यूज होती है वो हल्दी, उसके अलावा एक लिटमस होता है, फिर एक चाइना रोज जिसको गुड़हल का पेड़, गुड़हल के पत्ते होते हैं ना, वो कहते हैं। ये कुछ क्या है, नेचुरली अकरिंग इंडिकेटर्स हैं। उसके अलावा one of the most commonly used indicator is litmus solution. इसके अलावा लिटमस एक चीज होती है जो कि हमें नेचर से मिलती है, ठीक है, प्लांट के थ्रू। अब हमने उसका क्या बनाया, हमने उसका लिटमस सोल्यूशन बना लिया अपने लेबोरेटरीज में, जो कि एक इंडिकेटर बन गया। अब हमें लिटमस मिला नेचर से, हमने उसको थोड़ा इजी बनाने के लिए, यार क्या पेड़ तोड़ के लाओ बार बार करो ना, हमने उसका एक सोल्यूशन बना लिया। अब होता क्या है, acid turn blue litmus paper to red and bases turn red litmus paper to blue. Most, most important चीज है इस चैप्टर की समझने के लिए क्या है कि जो Acids होते हैं वो क्या करते हैं, ब्लू लिटमस पेपर को रेड कर देते हैं। क्या कर देते हैं, रेड कर देते हैं। अब इसको याद कैसे रखोगे, देखो कैसे मैंने बोला था कलर चेंज होता है, तो हमने क्या करा, लिटमस का एक सोल्यूशन बना दिया या फिर एक पेपर बना दिया, हमने उसके फॉर्म चेंज कर दिया। तो एक बहुत कॉमन फॉर्म है लिटमस पेपर, ठीक है। ये पतला सा होता है, आपको अपनी केमिस्ट्री लैब में मिल जाएगा, आपके टीचर आपको दिखाएँगे। अब होता क्या है सीन इसका, ये ब्लू कलर का होता है जनरली, मतलब हाफ कलर का होता है, आधी साइड ब्लू आधी साइड रेड। अब क्या है, अगर आपने इसे किसी एसिड में डाला ब्लू साइड, तो इसकी जो ब्लू वाली साइड है वो रेड हो जाएगी। अगर रेड हो गया, रेड मतलब क्या होता है, खतरनाक, रेड हो गया मतलब तो क्या हो गया, एसिड हो गया, याद रखना। और वहीं पे अगर रेड लिटमस पेपर वाली साइड ब्लू बन गई तो मतलब ये क्या है, बेस है। रेड मतलब खतरनाक, रेड मतलब एसिड, तो अगर रेड हो गया पेपर तो मतलब उसमें एसिड है। अगर रेड नहीं हुआ, ब्लू हो गया तो क्या है, वो बेसिक है। याद रखे, याद रहेगा, गुड।
Turmeric paste and China rose are also natural indicator, बात कर ली हमने। China rose indicator become dark pink when an acidic substance is added to it and turns to green. और देखो चाइना रोज गुड़हल का पेड़ होता है ना, उसकी पत्तियां होती हैं, उसकी जो पत्तियां हैं अगर वो और ज्यादा पिंक हो गई ऐसे कुछ डालने पे, समझ जाओ जो आपने डाला वो एसिड है। और अगर वो क्या हो गई, ग्रीन हो गई, तो इसका मतलब वो क्या है, बेसिक है, जो सब्सटेंस आपने चेक करना है, ठीक है। तो ये भी एक बढ़िया नेचुरल इंडिकेटर था। हल्दी की बात करें तो हल्दी येलो ही रहेगी अगर आपने उसको एसिडिक एसिड दिया, बट लाल हो जाएगी अगर आपने उसको बेसिक दिया। तो आपको क्या करना है, घर पे अगर मजे करने हैं तो आपको एसिड, एसिड तो नहीं मिलेगा बट आपको बेसिक मिल सकता है। तो आप क्या करो, इनो लाओ। इनो क्या होता है, बेसिक होता है। इनो पानी में मिला लो और उसके बाद हल्दी में थोड़ा सा इनो मिला के देखो, इनो पक्का रेड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इनो बेसिक होता है। Is that hundred percent clear? समझ में आ गया कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर? चलो अगला टॉपिक है, बहुत सिंपल सा है, न्यूट्रल सब्सटेंस। नाम से ही पता चल रहा है कौन से सब्सटेंस की बात करें जो न्यूट्रल है, जो कि ना तो एसिडिक है ना बेसिक है। जिसका बिगेस्ट एग्जांपल क्या है, वाटर। जिसका क्या है, बिगेस्ट एग्जांपल। क्योंकि भाई देखो ना हम एसिडिक चीज को ज्यादा कंज्यूम कर सकते हैं, ना हम बेसिक चीज को ज्यादा कंज्यूम कर सकते हैं, बट वाटर को हम बेहिसाब तरीके से कंज्यूम कर सकते हैं। Why? Because water is neutral, ना वो एसिडिक है ना वो बेसिक है, इसीलिए। तो substance that are neither acidic nor basic in nature are called a neutral substance. As simple as that. Neutral substance do not affect the color of indicator. और आप इनके मतलब पानी को आप किसी में भी डालो, हल्दी में डालो, लिटमस पे डालो, कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। क्यों? क्योंकि वो ना वो एसिडिक है ना वो बेसिक है, तो क्या ही चेंज होगा। क्लियर? अब हम बात करेंगे इस चैप्टर के last and most important topic की, जिसके ऊपर से क्वेश्चन भी आने वाला है, वो क्या है, न्यूट्रलाइजेशन। क्या होता है भैया न्यूट्रलाइजेशन? ध्यान से देखो, इस बंदे ने क्या कर रखा है, एक लैब टेस्ट ट्यूब लिए, उसमें एसिड डाल रखा है, अब ऊपर से उसमें बेस, बेस ऐड कर रहा है। क्या कर रहा है, बेस ऐड कर रहा है। तो ये एक्चुअली में क्या करना चाह रहा है, ऐसे मान के चलो एसिड जो है वो विलन है हमारी स्टोरी का, और बेस जो है वो क्या है, सुपर हीरो। तो विलन को कौन मारेगा, सुपर हीरो मारेगा। और जब विलन सुपर हीरो को मार देगा तो पूरी दुनिया में क्या हो जाएगा, समानता, इक्वालिटी आ जाएगी, पीस आ जाएगा, है ना। तो बस वही चीज है, देखते हैं। तो जब एक क्या होता है, जब an acid is mixed with the base, they neutralize the effect of each other, this reaction is known as neutralization reaction. तो जब भी एक एसिड को रिएक्ट कराया जाता है या मिक्स कराया जाता है एक बेस के साथ, तो उन दोनों की क्या होता है, आपस में लड़ाई होती है, जिस लड़ाई में उन दोनों का इफेक्ट आपस में खत्म हो जाता है एंड फाइनली दोनों के दोनों ही एक दूसरे का इफेक्ट लूज कर जाते हैं। तो ना वो सोल्यूशन एसिडिक बचता ना बेसिक बचता। फाइनली इस रिएक्शन को हम कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। आया समझ में? वेरी गुड। चलो, water and salt are produced as product during neutralization reaction. अब एक नई चीज निकल के आई है, क्या निकल के आई है, सॉल्ट। अभी तक आपने क्या सुना था, सॉल्ट मतलब होता है नमक, टाटा नमक, देश का नमक नहीं, दैट इज राइट, ठीक है, उन्होंने एक नाम यूज करा है, पर टाटा जो नमक है, सॉल्ट है, वो भी तो कहीं से उठाया होगा, नाम कहां से उठाया? तो सॉल्ट क्या होता है असल में, साइंटिफिकली सॉल्ट क्या होता है उसको समझो।
जब भी हम एक एसिड लेते हैं, मतलब पहली बार जब किसी ने एक खतरनाक एक्सपेरिमेंट किया होगा, इमेजिन करो कि किसी ने एक एसिड था उसके पास, उसने उसमें बेस मिला दिया, तो जैसे ही उसने उसमें बेस मिलाया तो उसको एक तरफ तो क्या मिला, उसको एक तरफ तो क्या बहुत सारा पानी मिल गया, उसको हीट भी मिली, गर्माहट बहुत आई, बट उसको कुछ एक नई सी चीज मिली जो कि ना एसिड की प्रॉपर्टी शो कर रही थी ना बेस की प्रॉपर्टी शो कर रही थी, और ऐसा भी नहीं था कि वो न्यूट्रल थी। सो बड़ा कंफ्यूजन था, उसे कहा गया सॉल्ट। वाई सॉल्ट? क्योंकि salt is something that is mixed. Mixed क्या बोला मैंने? Salt is something that is mixed. तो इस रिएक्शन को ध्यान से समझो, ये कैसी रिएक्शन है। जब आप एक एसिड और एक बेस को मिलाते हो तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होती है, जिसमें क्या होता है, सॉल्ट प्रोड्यूस होता है, वाटर प्रोड्यूस होता है और हीट भी प्रोड्यूस होती है, मतलब बहुत गर्माहट निकलेगी इस रिएक्शन से। The salt produced during neutralization reaction can be acidic, basic और न्यूट्रल इन नेचर। अब ये मिक्स्ड प्रॉपर्टी शो करता है, जो सॉल्ट होता है वो एसिडिक भी हो सकता है, वो बेसिक भी हो सकता है और वो न्यूट्रल भी हो सकता है और वो मिक्स्ड प्रॉपर्टी भी रख सकता है। सो सॉल्ट के ऊपर बड़ा सारा कंफ्यूजन हो गया, ठीक है, कंफ्यूजन, बट वो हमारे बहुत ज्यादा काम आए। जितने भी सॉल्ट है वो आज के टाइम पे बहुत ज्यादा यूजफुल है, सीनियर क्लासेस में आप पढ़ोगे उनके बारे में, ठीक है। लास्ट के कुछ छोटे मोटे चीजें हैं, जैसे एंट की स्टिंग, जब एक चींटी काट लेती है तो चींटी के अंदर क्या होता है पता है, फॉर्मिक एसिड होता है। चींटी की जो नोक वो होती है ना जिससे वो काटती है, उसके अंदर एक एसिड बनता है, फॉर्मिक एसिड। जब चींटी काटती है वो एसिड हमारे खून में जाता है और वो एसिड ही दरअसल हमें चुभ रहा होता है। क्या चींटी काट लेती है तो क्या दर्द सा क्यों होता है, खुजली सी क्यों होती है? क्योंकि उसके अंदर एक एसिड होता है जो हमारी बॉडी में आ जाता है। The effect of this acid is neutralized by rubbing moist baking soda, sodium hydrogen carbonate और calamine solution that contains zinc carbonate. अब बहुत सिंपल सी बात है, अगर आपको कोई चींटी ने काट लिया और आप चाहते हो उसका दर्द कम हो जाए तो आप बेस यूज करो। कौन कौन सा बेस पॉपुलर है? Baking soda, moist baking soda, मतलब पानी, बेकिंग सोडा में पानी मिलाओ और अपनी जहां पे भी चींटी ने काटा वहां लगा दो, आपको आराम मिल जाएगा। Next is indigestion. Milk of magnesia या magnesium hydroxide is an antacid used to neutralize the effect of acid produced in our stomach. देखो हमने लास्ट कुछ चैप्टर्स में पढ़ा था और हमने सिक्स क्लास में भी पढ़ा था कि हमारे पेट के अंदर क्या होता है, एसिड बनता है, है ना, हमारे पेट के अंदर एसिड बनता है। अब वो एसिड भी अगर ज्यादा हो जाए तो इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे हम प्रोसेस को कहते हैं एसिडिटी। घर पे पापा को सुना है ना, खाना छोले भटूरे ज्यादा खा लिए तो एसिडिटी हो गई यार, इनो पीना पड़ रहा है, ठीक है। तो वही इनो वाला जो सीन है वो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कर सकता है। ये एक साइंटिफिक चीज है जिसको कहते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, है ना। तो अगर आप ये बेस को कंज्यूम कर लो तो क्या होगा, आपके पेट में जो एक्स्ट्रा एसिड था उससे कौन लड़ जाएगा, उससे बेस लड़ लेगा और आपके पेट को न्यूट्रल कर देगा। Is that clear? तो हमें ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन को हम बार बार यूज कर रहे हैं, हमने बार बार सीख लिया है कि अगर एसिड ज्यादा हो जाए तो बेस डाल दो, बेस ज्यादा हो जाए तो एसिड डाल दो, सिंपल। बात करें सॉइल ट्रीटमेंट। सॉइल ट्रीटमेंट क्या है? Excessive use of chemical fertilizer makes soil acidic. जो भी फर्टिलाइजर्स वगैरह यूज होते हैं ना आर्टिफिशियल, उनमें Acids मिले होते हैं। तो जब हम एक सॉइल, एक मिट्टी में बहुत ज्यादा टाइम तक फर्टिलाइजर यूज करते हैं तो वो मिट्टी खराब होने लगती है, तो प्लांट्स अच्छे से उगेंगे नहीं, एसिडिक उगेंगे या फिर बेसिक उग जाएंगे, ज्यादा बेसिक यूज कर दिया।
तो क्या करते हैं हम, जब सॉइल बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाती है तो हम उसको बेस से ट्रीट करते हैं। किस टाइप के बेस से? क्विक लाइम, चूना, चूना डाल देते हैं, या फिर स्लेक्ड लाइम जिसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। अगर ऑयल बेसिक है तो हम ऑर्गेनिक मैटर ऐड कर देते हैं जिससे थोड़ा थोड़ा एसिड ऐड हो जाए, ठीक है। तो हम बेसिकली कर क्या रहे हैं, हम बार बार न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन को यूज कर रहे हैं। जहां एसिड ज्यादा वहां बेस डाल दो, जहां बेस ज्यादा वहां एसिड डाल दो। सो आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको अब क्लियरली समझ में आ रहा होगा। लास्ट है फैक्ट्री वेस्ट। क्या होता है? The waste of many factories contain acid which are neutralised by adding bases. अब बहुत सारी फैक्ट्रीज हैं भाई जहां एसिड बनता ही है, अब उनका जो वेस्ट है वो भी एसिडिक है, वो क्या करें, ऐसे थोड़ी गंगा नदी में एसिड छोड़ देंगे, तो वो उस कूड़े के साथ बेसिक मिलाते हैं सो दैट न्यूट्रल हो जाए। उसके बाद वो नदी वगैरह में छोड़ भी देंगे तो इतनी दिक्कत नहीं होगी जितनी एसिड से होगी, वरना क्या होगा, सारे एक्वेटिक एनिमल्स मर जाएंगे, है ना। आप भी नदी में जाओगे आपकी भी तबीयत खराब हो जाएगी, तो इसीलिए बेसिक सब्सटेंस ऐड करना पड़ता है। सो आई होप अब आपको लाइफ टाइम के लिए कॉन्सेप्ट याद रहेगा कि जहां पे भी लाइफ में आपको दिखे कि एसिड ज्यादा हो रहा है वहां पे बेस डाल दो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, ठीक है। अब आप इसको दोनों तरह से ले सकते हो, साइंटिफिकली भी और एज एन गुड एडवाइस भी। सो आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो होने वाली है क्वेश्चन आंसर्स की, तो वो भी जरूर देखना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो और बहुत सारी मस्ती के लिए Lakshya Batch के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जी गुड बाय, टेक केयर, मौज मस्ती करते रहिए, बाय बाय।